Hello everyone, my name is doctor Lalit. I welcome you all in the Testbook super coaching. आज के सेशन में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि जो एग्जाम हमारा जून में होने वाला है, जून 2023 में, उस एग्जाम के लिए आप अपनी प्रिपरेशन को कैसे जो है स्पीड अप कर सकते हो, क्या क्या पॉइंट है जिन पर आपको आने वाले कुछ महीनों में फोकस करना है, किस तरीके से आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने हैं, कौन कौन से ऐसे कंसेप्ट है जिस पर आपको मेजर फोकस करना है और आपकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए इन आने वाले महीनों के लिए, वो सारी चीजें मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। सबसे पहले मैं बता दूं कि Testbook सुपर कोचिंग पर नवरात्रि सेल जो है वो ऑन है। ये सेल 21 मार्च से लेकर 23 मार्च तक ऑन है। यहाँ पर आप लोग अगर हमारे कोर्स को अवेल करते हो, कैसे अवेल करना है उसके बारे में आप लोगों को बताऊंगा। You can get 60 plus 25% off, साथ साथ में आप एक्स्ट्रा वैलिडिटी भी आपको जो है मिल जाती है, यानी कि आप जो है कम टाइम के सब्सक्रिप्शन में ज्यादा टाइम तक आप कोर्स को जो है ले सकते हो, कोर्स को देख सकते हो। इसके साथ साथ जो है यहाँ पर आपको एक मिल जाता है वैष्णो देवी दर्शन ट्रिप, जो कि 2 नाइट और 3 दिन के लिए है, अगर आप जो है इस पर्टिकुलर जो है कोर्स को अवेल करते हो। तो कोर्स को कैसे अवेल करना है, आपने Testbook ऐप डाउनलोड करना है। ऐप डाउनलोड करने के बाद आपने होम पे जाके अपने CSIR NET को सिलेक्ट करना है और वो सिलेक्ट करने के बाद आपको एक सुपर कोचिंग का साइन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करना है, जहां पर हमारे कोर्सेज के बारे में आ जाएगा। आपको उस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपने इस कोड को यूज करना है, तो you can get extra validity with extra discount और साथ साथ में you can also win the trip to Vaishno Devi Darshan. Okay, तो ये तो हो गया हमारे इस आज के एडवर्टाइजमेंट के बारे में। चलिए मैं बात करता हूं अब आपसे, क्या हमारी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए to prepare CSIR NET life science 2023। कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ मेंशन किए हुए हैं, इन पॉइंट्स के बारे में आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम लोगों को जब हम तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं, हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है कि कौन-कौन सी यूनिट को हम लोग ज्यादा टारगेट करें या कौन-कौन से टॉपिक को हम ज्यादा फोकस करें। तो देखो, ये जो यूनिट्स हैं ये अलग-अलग स्टूडेंट के लिए अलग-अलग हो सकती हैं। Let's say हमारा एमएससी जो है वो किस सब्जेक्ट में है, बॉटनी में है, ठीक है, जूलॉजी में है, बायोटेक्नोलॉजी में है, माइक्रोबायोलॉजी में है, किस सब्जेक्ट में है, इसके बेसिस पर हम लोग जो है यूनिट को एक सीक्वेंस दे सकते हैं कि कौन सी यूनिट हमारे लिए प्रायोरिटी पर होनी चाहिए। तो जैसे मैं आप लोगों से बताऊं, let's say मेरा एमएससी बॉटनी में है तो मेरे लिए एनिमल, मेरे लिए प्लांट फिजियोलॉजी और प्लांट डेवलपमेंटल बायोलॉजी जो है वो प्रायोरिटी पर आ जाती है, क्योंकि मैंने बहुत कुछ उनके बारे में डिटेल में पढ़ा हुआ है और मैं बहुत सारे डिटेल कंसेप्ट जो है डिस्कस कर सकता हूँ, वहां से बहुत अच्छे से उस कंसेप्ट को समझ सकता हूँ और उनके आंसर भी बहुत ईजिली बना सकता हूँ। ठीक है, अगर मैंने जूलॉजी में किया तो वही मेरे लिए animal physiology, animal developmental biology, genetics जो है वो टॉप प्रायोरिटी पर आ जाती है। प्लांट वालों के लिए भी जेनेटिक्स जो है टॉप प्रायोरिटी पर रहेगी।
साथ साथ में अगर मैंने बायोटेक्नोलॉजी या माइक्रोबायोलॉजी से किया है तो बहुत सारे टेक्निकल सब्जेक्ट जो है मेरे टॉप प्रायोरिटी पर रहेंगे। लेकिन कुछ यूनिट ऐसी है जिसको मैं हमेशा सजेस्ट करता हूं कि उस यूनिट को तो हर एक बच्चे को कवर करना चाहिए। जैसे यूनिट नंबर वन हम लोग बात करें बायोकेमिस्ट्री, यूनिट नंबर टू हम लोग बात करें सेल बायोलॉजी, ठीक है, बायोकेम हो गया, सेल बायो हो गया हमारा, यूनिट नंबर थ्री हमारा मोल बायो हो गया, ठीक है। ये यूनिट तो आप लोगों को, सब लोगों को कवर करनी चाहिए। कारण ये है कि इन यूनिट में ना कंसेप्चुअल चीजें बहुत ज्यादा हैं, तो क्वेश्चन में गलती होने के चांस जो है बहुत कम है। इन यूनिट के साथ साथ आप अपने एमएससी के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जो है एक्स्ट्रा यूनिट ऐड कर सकते हो। Animal physiology, plant physiology, developmental biology, genetics, ecology, evolution, ये सब यूनिट आप एडिशनली ऐड कर सकते हो। या फिर आपका जैसे अप्लाइड बायोलॉजी हो गया, जो बायोटेक्नोलॉजी या माइक्रोबायोलॉजी के वाले बच्चे के लिए बहुत ही ईजी यूनिट हो जाती है, या टेक्निक्स की यूनिट हो गई। तो ये सारी चीजें अब आप पर डिपेंड करती है कि आपको किन यूनिट्स को प्रायोरिटी देना है, और ये करना बहुत जरूरी है। जिन यूनिट्स को आप प्रायोरिटी दे रहे हो, एटलीस्ट आप जो है छह से सात यूनिट को टॉप प्रायोरिटीज पर रखो और बाकी यूनिट्स के केवल इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को आप निकालकर उनको अच्छे से स्टडी करो जिनसे बार बार क्वेश्चन आया हुआ है। सेकेंड चीज मैं आपसे बात करता हूं, आप पीवाईक्यूज की डेली प्रैक्टिस कीजिए। पीवाईक्यूज को ऐसे सॉल्व नहीं करना है बस आंसर देखा और सॉल्व कर दिया। पीवाईक्यूज के कंसेप्ट को आपको समझना है। चार नंबर के क्वेश्चंस जो रिसेंटली एग्जाम में आए हुए हैं उनके कंसेप्ट कैसे हैं, किस तरीके से दो अलग अलग टॉपिक को क्लब करके एक कॉमन क्वेश्चन बनाया गया है, इवन दो अलग अलग सब्जेक्ट के क्वेश्चन को क्लब करके एक कॉमन क्वेश्चन बनाया गया है। ये पर्टिकुलर पैटर्न आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। इसके साथ साथ जो जो टॉपिक आपके लिए डिफिकल्ट रहते हैं या जो टॉपिक आप लोगों को लगता है कि हाँ ये टॉपिक हमारे लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाते हैं, उन टॉपिक को भी आपको एक प्रायोरिटी देनी होगी कि उनको पहले ही टाइम रहते आप लोग कवर कर लें। हर एक टॉपिक का एक आउटलाइन आपने बनाना है। रिवीजन नोट्स आपके ऐसे होने चाहिए कि रिवीजन जो है क्विक हो जाए, और बेस्ट रहेगा कि आप उसको फ्लो चार्ट की फॉर्म में बनाओ, ठीक है। इसके अलावा जितने भी प्रीवियसली एग्जाम में आए हुए टॉपिक्स हैं उनको रेगुलर वे पर आप रिवाइज करो, और जो भी आपके टॉपिक जो कंसेप्ट आप प्रिपेयर कर रहे हो उसको हर एक वीकेंड पर जो है आप उनको क्विक रिवीजन जरूर दो, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाता है कि पेपर का ट्रेंड समझे, और पेपर का ट्रेंड हम लोग तभी समझ पाएंगे जब हम प्रीवियस ईयर के पेपर को देखना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे बेस्ट यही होता है कि पहले किसी भी टॉपिक को पढ़ने से पहले, let's say आज मैं एक टॉपिक पढ़ने जा रहा हूं, तो मुझे उसके कुछ क्वेश्चंस दिमाग में होने चाहिए कि क्वेश्चन उस टॉपिक से किस तरीके से पूछा गया है, क्या फैकल्टी मुझे वही चीजें पढ़ा रही है जो जिस हिसाब से क्वेश्चन प्रीवियसली आए हैं, या रैंडमली वो अपनी मर्जी से कुछ भी पढ़ा रही है जो इजी लग रहा है। कभी-कभी क्या होता है ना, हम लोगों को ना लेट्स से कोई टॉपिक पढ़ा रहा है, बड़ा अच्छे से हमें समझ में आ रहा है, बट क्या वो समझ में आने के बाद मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहा हूं, that is the main point. वैसे तो आप जो है कुछ भी देखते रहिए, लेकिन आपके लिए टाइम मैनेजमेंट बहुत जरूरी है, तो वही चीज आप देखिए जिसमें आप कैपेबल हो, प्रीवियस ईयर के मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन को सॉल्व करने में, बनाने में। तो ये सारी स्ट्रेटेजी हो जाती है हमारी। इसके अलावा मैं आपको टेन पॉइंट्स भी बताता हूं, अगर आप उनको फॉलो करोगे तो आप जो है एक अच्छी स्ट्रेटेजी के साथ में एग्जाम को टारगेट कर रहे होंगे। पहला है, हमेशा फ्लो चार्ट बना के रखो। थ्योरी का सब्जेक्ट भी है तो भी उसको फ्लो चार्ट में कन्वर्ट करने की कोशिश करो। आप मेरे वीडियोस देखेंगे यूट्यूब पर, वहां पर भी आपको जो है मैक्सिमम चीजें जब मैं एक्सप्लेन करता हूं तो मैं एक फ्लो चार्ट आपको बना के देता हूं। वो फ्लो चार्ट एग्जाम के टाइम पर क्विक रिवीजन में हेल्प करेगा। डायग्राम जो है वो कंप्लीट एम्फेसिस पे होने चाहिए, फालतू की चीजें वहां लिखी नहीं होनी चाहिए और पूरा फ्लो डायग्राम ही हो आपका जो सब कुछ एक्सप्लेन कर रहा हो। जितने भी डेटा है जो आपको याद करने हैं वो क्रिस्प होने चाहिए और एक टेबल की फॉर्म में होने चाहिए। डेली आप रिवीजन कीजिए और क्वेश्चन को समझिए कि क्वेश्चन को पूछा कैसे जा रहा है किसी पर्टिकुलर टॉपिक से। ये सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप क्वेश्चन को नहीं समझोगे ना, आप ऐसे ही पढ़ते जा रहे हो, पढ़ते जा रहे हो, पढ़ते जा रहे हो, क्वेश्चन को नहीं समझ रहे हो, तो भी आपके लिए बहुत टफ होने वाला है एग्जाम। तो बेटर है कि पहले क्वेश्चन के पैटर्न को समझो, फिर टॉपिक को पढ़ो, तो देखो आप खुद समझ जाओगे कि मुझे टॉपिक में किस पॉइंट पर ज्यादा एम्फेसिस देना है और किस पॉइंट को मैं थोड़ा सा ब्रीफ करके भी अगर समझूं तो काम मेरा हो जाएगा। इसके अलावा अगर मैं आपसे बात करता हूं, हमारी कुछ स्ट्रेटेजी भी है, क्वेश्चन का सिलेक्शन, ये सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाता है। एग्जाम पेपर में क्वेश्चन का सिलेक्शन, टॉपिक का सिलेक्शन, कौन सा क्वेश्चन मेरा टाइम में जो है वेस्ट कर सकता है, उस क्वेश्चन को कैसे मुझे छोड़ना है, अगर मेरे पास बाद में टाइम बचता है तो मैं उस पर आऊंगा। तो इसलिए ये सारी चीजें भी मैनेज करना बहुत ही जरूरी है। इस चीज को, ये चीजें प्रैक्टिस के साथ आती हैं। ऐसा नहीं कि आज मैं आपको एक लेक्चर दे दूंगा और आपने उसको ध्यान में रखा और हर जगह वही अप्लाई करोगे। तो हर एक क्वेश्चन के लिए आपका एक अलग नजरिया होता है जो आप प्रैक्टिस के साथ ही बनाते हो। प्रैक्टिस करने का क्वेश्चन को ये सबसे बेस्ट टाइम है, ठीक है। इसके अलावा किसी भी क्वेश्चन को पढ़ते समय उसके कंसेप्ट को जरूर समझिए कि एग्जैक्टली पूछ क्या रहा है, चीजों को अंडरलाइन कीजिए, तभी आप क्वेश्चन को समझ पाओगे और सही तरीके से सोल्व कर पाओगे विदाउट नेगेटिव मार्किंग। अगर कुछ आपको समझ में नहीं आता हो तो we are there to help you out. सारे एग्जाम हम लोगों ने क्रैक कर रखे हैं, तो हम लोग आपको एक बेस्ट वे में जो है गाइड कर सकते हैं कि किसी भी कंसेप्ट को आपने कैसे समझना है, ठीक है। जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, इंपॉर्टेंट का मतलब क्या है? इंपॉर्टेंट का मतलब है कि प्रीवियस एग्जाम में कहां से ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, उन टॉपिक्स को बहुत अच्छे से थोरोली आपको पढ़ना है। इसके साथ साथ में कुछ हमारे ऐसे कंसेप्ट होते हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, लेकिन हमें पढ़ने में मजा नहीं आता है, एकदम थ्योरी लग रहा है, तो ऐसे टॉपिक को बचा कर रखो उस टाइम के लिए जब आप बिल्कुल फ्री बैठे हो, उनको एक रीडिंग ले लो, ठीक है, और उनका भी फ्लो चार्ट बनाने की कोशिश करो, बोरिंग टॉपिक को इंटरेस्टिंग बनाने की कोशिश करो, and you are the best. आप उसमें अपने आप से किस तरीके से आप लाइन डायग्राम, फ्लो चार्ट से उसको अपने नोट्स में जो है इंक्लूड कर सकते हो, आप वो आप पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं, बाकी कैसे करना है उसके लिए हम लोग हैं आपको गाइड करने के लिए। तो ये था आज के इस क्विक से सेशन का एक बहुत ही शानदार सा मैंने एक्सप्लेनेशन दिया कि कैसे आप लोगों को जो है आने वाले एग्जाम को टारगेट करना है। आने वाली कुछ वीडियोस में मैं आप लोगों से कुछ ऐसे टॉपिक्स भी बताऊंगा जिन टॉपिक से हर बार क्वेश्चन आया है, तो आप लोग जो है फॉलो करते रहिएगा यूट्यूब चैनल को, टेस्टबुक ऐप को आप लोग जो है इंस्टॉल कर लीजिए, ताकि आप जो है सारी जितने भी हमारी लाइव क्लासेस हो रही है उनका एक्सेस ले सको, ठीक है। और मेरी क्लास की टाइमिंग मैं आपको बता देता हूँ, मेरी क्लास रेगुलर बेसिस पर सुबह 10 बजे होती है, ठीक है, यूट्यूब पर। Thank you everyone.